मार्च 2021 में मैंने अगुवाई का काम संभाला। जब मैं निरीक्षक से मिली तो मुझे पता चला कि सिंचन समूह के अगुआ लोगों पर रौब झाड़ते, उनसे अपना काम करने को कहते, जबकि वे खुद मक्खी मारते रहते थे। उन्हें समूहों द्वारा झेली जा रही समस्याओं की समझ नहीं थी, इसलिए वे व्यवहारिक मार्ग बताए बिना खोखले भाषण देते, नियमों का पालन करवाते। हमने उनके साथ संगति की कि अगुवाई लोगों को यह बताना नहीं है कि वे क्या करें, बल्कि उन्हें नए आए हुए लोगों को व्यवहारिक सिंचन प्रदान करना, साझेदारी से दूसरों के साथ काम करना होता है।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
लेकिन कुछ दिन बाद भी उन्होंने कोई ठोस काम नहीं किया। इस पर गौर करने पर पता चला कि गाओ नामक एक टीम अगुआ तबाही मचाए हुई थी। वह दूसरे टीम अगुवाओं को उकसाती थी, उनसे कहती कि निरीक्षक और मैं उनसे नए आए हुए लोगों का सिंचन करवाती हैं, जिससे अपनी टीम के कामकाज को जांचने का समय ही नहीं बचता। इसका अर्थ है कि हमें उनसे यह काम करवाने की जरूरत नहीं है, तो फिर उनकी जिम्मेदारी क्या थी? उसने मुझसे यह भी कहा कि निरीक्षक अनुभवहीन है, तो वे सही ढंग से काम कैसे करवा सकती हैं?
दरअसल वह ये कह रही थी कि निरीक्षक अनुभवी नहीं है तो वो मार्गदर्शन नहीं कर सकती, तो उनकी बात क्यों माने?
बिल्कुल। जब निरीक्षक को उनके काम में कुछ समस्याएं नजर आईं तो वे सख्ती से बोली, इसलिए गाओ इसकी आलोचना करने लगी कि वह घमंड से लोगों को डांट रही थी। गाओ ने खोजने का नाटक कर अफवाहें भी फैलाईं, कहा कि निरीक्षक अनुभवहीन हैं, उन लोगों का काम जरूर बिगड़ेगा। उच्च अगुआ लोगों को नियुक्त करने के सिद्धांत को नकारती हैं। पर बहन लियू ने निरीक्षक की पदोन्नति सिद्धांत के अनुसार की थी। उन्हें नए आए हुए लोगों के सिंचन का ज्यादा अनुभव नहीं था, मगर वो काबिल थी, वे सक्षम थीं, जिम्मेदारी से काम करती थीं, उन्हें आगे बढ़ा सकते थे। वे समस्याएं भी पकड़ पाती थीं, टीम का मार्गदर्शन कर सकती थीं। उन्होंने नए आए हुए लोगों के सिंचन में तरक्की की थी।
हम्म।
लेकिन गाओ दावा करती रही कि वे बिल्कुल योग्य नहीं हैं, उन पर हमला करती रही, अपनी बात पर अड़ी रही कि उच्च अगुआ सिद्धांतों के बिना लोगों की नियुक्ति करती हैं। इस तरह उसने दूसरों को अगुआ और निरीक्षक के खिलाफ कर दिया। वे काम करने से इनकार करने लगे। इससे उन अगुवाओं और परमेश्वर के घर के काम में बाधा पैदा हो गई।
सही है।
बिल्कुल।
गाओ सभाओं में कपटपूर्ण संगतियाँ भी करती, उच्च अगुआ निरीक्षक का अपमान कर उन पर हमला करती। उदाहरण के लिए उसने कहा कि उसने देखा है कि इन दोनों ने एक खास काम अच्छे ढंग से नहीं किया। गाओ ने यह मामला उठाया था। उन दोनों ने काम को नहीं समझा, उसका सुझाव नहीं माना। गाओ ने ज़ोर नहीं देना चाहा। फिर बाद में उसने देखा कि सच में एक समस्या थी। दरअसल जो हुआ वह यह था ही नहीं। उसने जानबूझकर अस्पष्ट संगति की, जिससे लगे कि अगुआ उसके काम को न समझ सकने के कारण उसे रोक रहे थे, सलाह नहीं मान रहे थे। परमेश्वर के घर का मान रखने पर उसे दबाया जा रहा था, ताकि सब उस पर तरस खाएँ, उसका साथ दें।
यह सच में बहुत कुटिल था।
बिल्कुल।
बिल्कुल। गाओ अगुआओं और निरीक्षकों को हीन समझकर उनकी आलोचना करती है। इस बारे में दूसरों ने कई बार उससे संगति की थी, मगर उसने इसके लिए प्रायश्चित नहीं किया था। यह सिर्फ़ भ्रष्टता दिखाने का मामला नहीं है, यह प्रकृति की समस्या है।
बिल्कुल।
यकीनन।
मैंने ऐसे व्यक्ति को उजागर करने से जुड़े परमेश्वर के वचन याद किए। आइए एक वीडियो पार्ट देखें।
हम्म।
ज़रूर।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, कलीसिया के जीवन में कौन से लोग, मामले और चीज़ें रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा के मुद्दे से जुड़ी होती हैं? रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा की कौन सी अभिव्यक्तियाँ प्रकृति में परमेश्वर के घर के कार्य में बाधक और विघटनकारी होने से जुड़ी होती हैं? इनमें सबसे आम है चुने हुए लोगों पर नियंत्रण करने की खातिर कलीसिया में अपने रुतबे के लिए कलीसिया के अगुवाओं से प्रतिस्पर्धा करना, अक्सर बदनाम करना, कलंक लगाना, कलीसिया अगुवाओं की निंदा करना और उनकी मानवता में जानबूझकर उनकी विफलताएँ और उनकी कमियाँ या उनकी क्षमता में समस्याएँ उजागर करना, खासकर जब अपना काम करते हुए या लोगों के साथ व्यवहार करते समय उनसे कोई गलती हो गई हो तो उसे उजागर करना। रुतबे के लिए ऐसी स्पर्धा सर्वाधिक सामान्य रूप से देखी जाती है और सर्वाधिक मुखर होती है। अन्य अभिव्यक्तियाँ क्या हैं?
रुतबे के लिए कलीसिया के अगुआओं के साथ खुले तौर पर प्रतिस्पर्धा करना, उनका आज्ञा पालन न करना, चाहे वे अपना काम कितनी भी अच्छी तरह से करें, चाहे वो सिद्धांत के अनुसार हो या न हो, और उनकी मानवता के साथ कोई समस्या हो या न हो, वे उनका आज्ञा पालन क्यों नहीं करते? क्योंकि रुतबे के लिए होड़ करने वाला व्यक्ति भी अगुआ बनना चाहता है। इसलिए निर्वाचित या नियुक्त अगुआ भले ही कुछ भी करे, वे उस पर आक्षेप लगाने और उसकी निंदा करने से नहीं चूकते। अगुआओं और कर्मियों से परमेश्वर का घर जिन सिद्धांतों की अपेक्षा करता है, उनका उपयोग वे ये मापने या देखने के लिए नहीं करते कि क्या उस अगुआ के काम सिद्धांत के अनुसार हैं, क्या वो सही इंसान है, क्या वो सत्य का अनुसरण करता है, क्या उसकी मानवता में विवेक और समझ है। ये ऐसी बातों के अनुसार नहीं होता, बल्कि ये उनकी महत्वाकांक्षाओं, मंशाओं और उद्देश्यों के अनुरूप होता है। वे लगातार बाल की खाल निकालते हैं, अगुआ या कर्मी पर शिकंजा कसते हैं, उनके सत्य का उल्लंघन करने या उनकी कमियों को उजागर करने के लिए उनकी पीठ पीछे अफवाहें फैलाते हैं। उदाहरण के लिए वे कह सकते हैं कि फलां अगुआ ने एक बार ये गलती की थी और उच्च ने उसका निपटारा किया था, जिसके बारे में तुम में से कोई नहीं जानता। ये व्यक्ति इतना नाटकबाज है। वे इस बात की उपेक्षा या उसे अनदेखा कर देते हैं कि क्या इस अगुआ या कर्मी को परमेश्वर का घर प्रशिक्षित कर रहा है और क्या वो योग्य अगुआ या कर्मी है, लेकिन बस उसे कलंकित करते रहते हैं, उसके बारे में झूठी बातें करते रहते हैं और उसकी पीठ पीछे उसके खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते हैं। और वे किस उद्देश्य से ऐसा करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि वे रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे होते हैं, है ना? वे जो कुछ भी कहते और करते हैं उसका एक उद्देश्य होता है।
ये कलीसिया के कार्य के लिए नहीं होता। ये न तो परमेश्वर के वचनों पर आधारित होता है, न सत्य पर। ये परमेश्वर के घर की कार्य व्यवस्थाओं या उन सिद्धांतों पर तो बिल्कुल आधारित नहीं होता जिनकी अपेक्षा परमेश्वर मनुष्य से करता है, बल्कि उनकी अपनी महत्वाकांक्षाओं और लक्ष्यों पर आधारित होता है। वे अगुआ या कर्मी की हर बात का प्रतिवाद अपनी अंतर्दृष्टि से करते हैं। तुम जो कुछ भी कहते हो, वे उसे अपनी अलग राय से ठुकरा देते हैं। खासकर वे तब प्रसन्न होते हैं जब कोई अगुआ या कर्मी खुद को पूरी तरह से उजागर कर देता है और आत्मज्ञान के बारे में बात करता है। उन्हें लगता है कि उन्हें मौका मिल गया है। कौन सा मौका? अगुआ या कर्मी को बदनाम करने का मौका। लोगों को यह बताने का मौका कि उनकी क्षमता में कोई कमी है। वे कमज़ोर हैं, भ्रष्ट हैं, अपने काम में अक्सर गलतियाँ करते हैं। वे किसी से बेहतर नहीं हैं। उनके लिए ये उन पर शिकंजा कसने का मौका होता है। अगुआ या कर्मी को तबाह करने, उसे नीचा दिखाने और आलोचना करने के लिए दूसरों को प्रोत्साहित करने का अवसर होता है। इन सभी व्यवहारों और कार्यों के पीछे की प्रेरणा कुछ और नहीं, बल्कि रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा होती है। किसी अगुआ या कर्मी के खिलाफ खुले तौर पर चिल्लाना और रुतबे के लिए उनसे प्रतिस्पर्धा करना केवल प्रतिबंधों और सीमाओं के अधीन नहीं होना चाहिए। यदि स्थिति गंभीर है और हटाने तथा निष्कासन की शर्तों को पूरा करती है तो इसे सिद्धांत के अनुसार निपटाया जाना चाहिए। इसके अलावा वे उन लोगों को अलग थलग करने और उन पर हमला करने की कोशिश करते हैं जो कलीसिया में सत्य का अनुसरण करने के लिए अधिक उपयुक्त होते हैं, क्योंकि जो लोग सत्य का अनुसरण करते हैं उनकी समझ शुद्ध होती है। उनके पास परमेश्वर के वचनों का अनुभव होता है।
वचनों में अंतर्दृष्टि होती है, उनके लिए तड़प होती है और भाई बहनों के बीच वे लोग अक्सर सत्य की संगति करके समस्याओं को हल करने में सक्षम होते हैं और इस प्रकार परमेश्वर के चुने हुए लोगों को सन्मार्ग पर लाकर धीरे धीरे कलीसिया में प्रतिष्ठा प्राप्त करते हैं। जो लोग सत्य का अनुसरण करने वालों पर हमला करते हैं या उन्हें अलग थलग करने की कोशिश करते हैं, वे सीधे तौर पर कलीसिया के जीवन को बाधित और अशांत करते हैं। वे भले ही सीधे तौर पर कलीसिया अगुवाओं को निशाना न बनाएँ, लेकिन उनमें कलीसिया के ऐसे लोगों के प्रति एक विशेष शत्रुता का भाव रहता है, जिनके पास वास्तविक अनुभव होता है, जो सत्य की वास्तविकता से युक्त होते हैं, जो सत्य को समझते हैं और उससे प्रेम करते हैं। वे ऐसे लोगों को अलग थलग, उन्हें कमजोर बनाते और तिरस्कृत करते हैं, अक्सर उनका मजाक उड़ाते और उन्हें नीचा दिखाते हैं, यहां तक कि उनके लिए जाल बिछाते हैं और उनके खिलाफ षड्यंत्र रचते हैं इत्यादि। हालाँकि इस तरह की समस्याएँ अगुवाओं और कर्मियों के साथ रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा करने से कम गंभीर होती हैं, फिर भी वे कलीसिया के जीवन को अशांत और बाधित करती हैं। अवरोधक और विघटनकारी होने के कारण इन लोगों को सीमित और नियंत्रण में रखा जाना चाहिए। और यदि कलीसिया में बड़ी संख्या में भाई बहन प्रभावित होते हैं, यदि वे अक्सर नकारात्मक और कमजोर हो जाते हैं, तो इन लोगों को न केवल नियंत्रण में रखा जाना चाहिए, बल्कि उन्हें शुद्ध करना या दूसरों से अलग रखना चाहिए ताकि वे आत्मचिंतन करें। यदि उनकी प्रकृति अवरोधक और विघटनकारी है, तो इस प्रकार के सभी मुद्दे आदतन किस्म के होते हैं। यदि दो लोग कभी-कभी किसी खास चीज के कारण अलग हो जाते हैं, यदि वे व्यक्तित्व में अंतर के कारण एक दूसरे के साथ झगड़ा और शिकायत करते हैं, चीजों को देखने का उनका नजरिया या खुद को व्यक्त करने का तरीका अलग है, तो कभी-कभी इस तरह से पेश आने का मतलब ये नहीं है कि उनकी प्रकृति अवरोधक और विघटनकारी है। हम यहां उस स्थिति के बारे में बात कर रहे हैं जहां ये प्रकृति पहले ही अवरोधक और विघटनकारी होने की हद तक पहुंच चुकी है। जो लोग आदतन इस तरह से पेश आते हैं, जो वास्तविक अनुभव वाले और वास्तविक अनुभव साझा करने वाले किसी भी व्यक्ति को कमजोर करते हैं, अलग-थलग कर देते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं और उनके खिलाफ षड्यंत्र रचते हैं। वे आदतन इस तरह से पेश आते हैं। वे अच्छे लोगों को सहन नहीं कर पाते। अच्छे लोग उन्हें उकसाते हैं, उन्हें क्रोधित करते हैं और वे हर अच्छे इंसान को निशाना बनाते हैं, उन्हें नुकसान और पीड़ा पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग पहले ही कलीसिया के सामान्य जीवन और व्यवस्था में गंभीर अवरोध और व्यवधान पैदा कर चुके होते हैं। अगुवाओं और कर्मियों को ऐसे व्यक्तियों को रोकने, सीमित करने और उजागर करने में भाई बहनों के साथ एकजुट हो जाना चाहिए। यदि उन्हें नियंत्रण में रखना संभव न हो, यदि उनके साथ संगति करने से वे पश्चाताप नहीं करते या खुद पर लगाम नहीं लगाते, तो जब भाई बहन परस्पर संगति करके एक आम सहमति बना लेते हैं, तब ऐसे लोगों को कलीसिया से निकाल देना चाहिए। उन्हें और छूट नहीं दी जानी चाहिए। कलीसिया के जीवन में उनके व्यवधान को और बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। यदि तुम उनके कुकर्मों को सहन करते हो तो तुम भाई बहनों के प्रति अपने दायित्वों का निर्वाह नहीं कर रहे हो।
आमीन। परमेश्वर के वचनों से मैंने जाना कि ये गौर किए बिना कि अगुआ काम के लिए सही है या नहीं, लोगों को बढ़ाने के सिद्धांत अनुरूप हैं या नहीं, बस आंखें बंद करके उनकी खामियां ढूंढना और उन पर दबाव डालना, पीठ पीछे उनकी आलोचना करना, उनका विरोध कर उन्हें हटा देने के लिए दूसरों को उकसाना, इससे परमेश्वर के घर के कार्य बाधित होंगे। ऐसे लोगों को उजागर कर उन्हें काबू में करना चाहिए। गंभीर मामलों में उन्हें कलीसिया से बाहर निकालना चाहिए।
सही है।
इन बातों की तुलना गाओ से करें तो उसने ये नहीं देखा कि निरीक्षक अपने काम में कामयाब हो रही हैं, उनका काम परमेश्वर के घर को फायदा पहुंचा रहा है, वे प्रशिक्षण के लायक हैं।
गाओ ने देखा कि उनके पास उसके जितना अनुभव नहीं था। उसने कहा कि वे अनुभवहीन इंसान हैं। उसने सच्चाई को मरोड़कर मतभेद पैदा किया। दूसरों के मन में निरीक्षक के खिलाफ पूर्वाग्रह पैदा किया, जिससे वे उनके निर्देश नहीं मानने लगे। इससे हमारे सुसमाचार कार्य की प्रगति में रुकावट पैदा हो गई। गाओ की भ्रष्टता कुछ पल के लिए नहीं थी, वे हमेशा से ऐसी ही थी।
हाँ।
उसने कलीसियाई जीवन को बाधित कर रखा था, वो किसी काम के लायक नहीं थी। सिद्धांत के अनुसार मुझे उसे बर्खास्त करना चाहिए था, फिर प्रायश्चित न करने पर उसे कलीसिया से निकाल दिया जाता।
बिल्कुल।
सही है। ऐसे इंसान से तुरंत निपटना चाहिए ताकि वह कलीसियाई जीवन को बाधित न कर सके।
हाँ बिल्कुल।
सही है, लेकिन मैं यह सोचकर झिझक गई कि वह थोड़े समय से टीम की अगुआ रही है और एक अच्छी अभिनेत्री है। भाई बहन चीजों को नहीं समझते थे और कुछ लोग उसकी मदद लेते थे। उन्हें लगता उसमें न्याय की भावना है, अपना काम जिम्मेदारी और प्रेम से करती है। कलीसिया में आते ही अगर मैंने उसे बर्खास्त कर दिया तो क्या भाई बहन यह नहीं सोचेंगे कि मैं निर्दयी हूं और क्रूर हूं? उसे मैं दंडित कर रही हूं? क्या इसके बाद वे मेरी अगुवाई स्वीकार करेंगे? लेकिन गाओ सचमुच दुष्ट थी। आग भड़काने और पर्दे के पीछे मतभेद पैदा करने में तेज थी। अगर मैंने उसे नाराज किया, उसने मुझ पर उंगली उठाकर दूसरों के साथ मेरी भी आलोचना की, उनके साथ मेरे रिश्ते की बात छेड़ दी, तो मेरे लिए अपना काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मुझे लगा कि मुझे उसे बर्खास्त करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, बल्कि पहले उसकी काट छांट करनी चाहिए, उसकी करतूतों को उजागर कर विश्लेषण करना चाहिए। अगर वो इसे स्वीकार कर बदल गई तो उसके पास एक मौका होगा। अगर वह नहीं मानी, अगुवाओं और कर्मचारियों की आलोचना करती रही तो उसे निकाला जा सकेगा। बाद में हमारी उच्च अगुआ बहन लियू और मैंने गांव और इसमें शामिल लोगों से बात की। उनके साथ परमेश्वर के घर में चयन करने के सिद्धांतों और निरीक्षक की पदोन्नति की पृष्ठभूमि के बारे में संगति की। मैंने समझाया कि गांव और दूसरे कुछ टीम अगुवाओं का हाल का बर्ताव अगुवाओं और कर्मचारियों को नीचा दिखाने, परमेश्वर के घर के कार्य को बाधित करने के लिए एक गुटबाजी थी। अगर वे नहीं बदले और ये सब करते रहे तो उन्हें बर्खास्त कर दिया जाएगा।
हम्म।
कुछ टीम अगुवाओं ने अपनी गलतियां मान ली, कहा कि वे निरीक्षक के साथ सहयोग करना चाहते हैं, काम पूरा करना चाहते हैं।
हम्म।
सिर्फ गाओ ने कोई स्पष्ट बयान नहीं दिया। कुछ दिन बाद गाओ ने अफवाहें फैलाते हुए एक दूसरी बहन को बताया कि निरीक्षक अयोग्य है, अगुआ ने गलत चयन किया है।
वो बहन उसे समझ गई, कुछ सिद्धांतों पर संगति भी की। यह देखकर कि बहन उसका साथ नहीं दे रही है, गाओ ने बात वहीं रोक दी। गाओ ने कुछ दूसरे टीम अगुवाओं को गुमराह करने के लिए संदेश भेजा। कहा, उस दिन की संगति के बाद से बर्खास्त होने के डर से मैं बचकर रहने लगी हूँ। क्या आप सबको भी ऐसा ही लगता है? मैं अब बोलने की हिम्मत नहीं करती। अब हम सुझाव भी नहीं दे सकते, अलग राय नहीं रख सकते। अगर हम बोले तो हमें कलीसिया से बाहर निकाल दिया जाएगा। सुझाव देने की हिम्मत कौन करेगा? उसने कहा कि अगुवाओं के कारण ही कलीसिया की तरक्की अच्छी नहीं है। वे सिद्धांतों के अनुसार लोगों की नियुक्ति नहीं कर रहे हैं। यही नहीं, उसने उन सिद्धांतों को खोजने के बहाने से सुसमाचार टीम के एक भाई के पास जाकर निरीक्षक की बुराई की। वह भाई निरीक्षक की पदोन्नति के बारे में बहुत कुछ जानता था। उसने परमेश्वर के घर में लोगों के चयन के सिद्धांतों पर संगति की। उसने उससे पूछा कि क्या वह समझ गई? उसने हामी भरी कहा कि वह निरीक्षक के खिलाफ नहीं है। उसने उससे पूछा कि क्या वह निरीक्षक का समर्थन करके उनके साथ सद्भाव से काम करेगी? उसने ऐसा करने की कसम खाई। इस सच्चाई के बाद उसने गुप्त रूप से एक बहन से बात की, संगति करने का नाटक किया, मगर इसके बजाय सिर्फ़ शिकायत की। यह कहकर सच को मरोड़ा, हमारी अगवा बहन लियो की दूसरे भाई बहनों के साथ मिली भगत है, वे सब मिले हुए हैं। लियो बहुत शक्तिशाली हैं, सभी उनसे डरते हैं। अगर मैं निरीक्षक की समस्याओं की शिकायत करती रही तो वे मेरे साथ एक मसीह विरोधी जैसा बर्ताव कर सकती हैं।
क्या ऐसा करना गुमराह करना नहीं है? इसका अर्थ यह है कि पूरी कलीसिया बहन लियो की मुट्ठी में है। वे समस्याओं की रिपोर्ट दबा रही हैं।
वे सत्य को जरा भी स्वीकार नहीं कर रही हैं और एक मुखौटा पहने हुए हैं।
बिल्कुल।
यकीनन।
मैं समझ गई, गाओ कितनी शातिर है, वो पालन करने का नाटक करती है। लोगों ने उसके साथ सिद्धांतों के बारे में संगति की, लेकिन उसने इसे नहीं स्वीकारा। अगुवाओं और कर्मचारियों की आलोचना करने का उसे जरा भी पछतावा नहीं था। इसके बजाय वह और धोखेबाज होकर उन पर अंधाधुंध हमला कर रही थी। उसने दूसरों और अगुवाओं के बीच दुर्भावना उकसाई, कलीसिया के कार्य को बाधित किया। वह एक दानव थी, शैतान की गुलाम।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
उस मुकाम पर मुझे खेद हुआ कि आखिर मैं उसे बर्खास्त क्यों नहीं कर पाई।
इतने दिन झिझकते हुए मैंने उसे लोगों को बेवकूफ़ बनाने के मौके दिए। मुझे पता था कि गाओ ने हमेशा अगुवाओं की आलोचना की है और उनके काम को बाधित किया है, इसलिए उसे बर्खास्त करना चाहिए। दूसरे क्या सोचेंगे इस डर से मैं धीरे धीरे कदम बढ़ाना चाहती थी। पहले संगति और फिर उसे फटकारना, फिर भी वह प्रायश्चित न करे तो उसे बाहर निकाल देना। इस तरह भाई बहन मुझसे आश्वस्त होंगे और वे मेरे बारे में बुरा नहीं सोचेंगे। अपनी शोहरत और रुतबे के लिए मैंने गाओ को काबू में नहीं रखा, उसे परमेश्वर के घर के कार्य को बाधित करने दिया। क्या उसकी दुष्टता में मैं भी भागीदार नहीं थी? अपनी करनी के बारे में सोचना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। मैंने अगुआ के रूप में कर्तव्य नहीं निभाया, परमेश्वर के घर के हितों की रक्षा नहीं की, उसे इससे घृणा थी। इसलिए मैंने प्रार्थना की, परमेश्वर से मार्गदर्शन करने की विनती की।
आमीन।
आमीन।
मैंने मसीह विरोधियों को उजागर करते परमेश्वर के वचन पढ़े, जिससे मैं खुद को बेहतर समझ सकी। मसीह विरोधी इस बात पर गंभीरता से विचार करते हैं कि सत्य के सिद्धांतों, परमेश्वर के आदेशों, उसके घर के कार्य से कैसे पेश आया जाए या उनके सामने जो चीजें आती हैं उनसे कैसे निपटा जाए। वे विचार नहीं करते कि परमेश्वर की इच्छा कैसे पूरी की जाए, परमेश्वर के घर के हितों की रक्षा कैसे की जाए, परमेश्वर को कैसे संतुष्ट किया जाए, भाई बहनों को कैसे लाभ पहुंचाए। वे इन बातों पर विचार नहीं करते। वे विचार करते हैं कि कहीं उनके रुतबे और प्रतिष्ठा पर तो आंच नहीं आएगी, कहीं उनकी प्रतिष्ठा तो कम नहीं हो जाएगी। अगर सत्य के सिद्धांतों के अनुसार कुछ करने से कलीसिया के काम को फायदा होता है, भाई बहनों को लाभ पहुंचता है, लेकिन इससे उनकी अपनी प्रतिष्ठा को धक्का लगता है। लोगों को उनके आध्यात्मिक कद, प्रकृति और सार का पता चल जाता है, तो वे सत्य के सिद्धांतों के अनुसार कार्य नहीं करेंगे। यदि किसी खास तरह से काम करने से वे परमेश्वर के घर में प्रतिष्ठा पा लेते हैं, लोग उनका सम्मान और प्रशंसा करते हैं, उनकी बातों में अधिकार आने से लोग उनके आगे झुक जाते हैं, तो फिर वे काम को उस प्रकार करना चाहेंगे। अन्यथा वे ईश गृह या भाई बहनों के हितों पर ध्यान देकर अपने हितों को तिलांजलि कभी भी नहीं देंगे। यह मसीह विरोधी की प्रकृति और सार है। क्या यह स्वार्थ और नीचता नहीं है?
आमीन।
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 परमेश्वर मसीह विरोधी की शोहरत की चाहत को उजागर करता है और उनका हर काम केवल इसी के लिए होता है। उनका हर काम रुतबे के फायदे के लिए होता है। अगर उनके हितों की बात हो तो वे समस्याओं को अनदेखा कर देंगे। वे परमेश्वर के घर के हितों के ऊपर अपने हितों को रखते हैं।
हम्म।
परमेश्वर ने मसीह विरोधियों का जो बर्ताव बताया, मेरा व्यवहार वैसा था। परमेश्वर के घर की अपेक्षा यही थी कि कलीसिया की सफाई की जाए। परमेश्वर ने कई बार कहा कि जब एक दुष्ट व्यक्ति कलीसिया को बाधित करे तो अगुआ और कर्मी उसे तुरंत निपटें, उसे उजागर करें, उन्हें रोकें या निकालें।
बिल्कुल।
गाओ का बर्ताव पहले ही कलीसिया के कार्य के लिए रोड़ा बन चुका था, तो मुझे उसका निपटान करना था।
हाँ।
मुझे फिक्र थी कि दूसरे लोग मुझे अच्छा नहीं समझेंगे, मेरा समर्थन नहीं करेंगे। अपनी शोहरत और रुतबे की रक्षा के लिए मैंने बस थोड़ी संगति कर दी। मुझे पता था कि उसने स्वीकार नहीं किया है, मगर मैंने उसे सीमित और बर्खास्त नहीं किया, और इसलिए उसे दुर्भावना के बीज बोने और कलीसिया के कार्य को बाधित करने का मौका मिल गया। अपने लिए मैं परमेश्वर के घर के हितों की बलि दे रही थी। मैं बहुत कपटी, स्वार्थी और घिनौनी थी। मैंने गाओ को सिद्धांतों के अनुसार बर्खास्त नहीं किया या दूसरों को सत्य समझने का रास्ता नहीं दिखाया। नतीजतन उसने बहुत से लोगों को गुमराह करके अपने साथ कर लिया, जिससे कलीसिया का कार्य रुक गया। मैंने बहुत दोषी महसूस किया और मैं पछतावे से भर गई। मुझे महसूस हुआ कि मैं बिल्कुल भी अगुआ बनने लायक नहीं हूं। मैंने प्रार्थना की, हे परमेश्वर, एक दुष्कर्मी कलीसिया में सामने आया। मैंने कलीसिया के हितों के बजाय अपनी रुतबे की रक्षा की। मैं बहुत स्वार्थी हूं। ऐसी नीच बनकर मैं इस तरह नहीं जीना चाहती। मैं तुम्हारे सामने प्रायश्चित करना चाहती हूं।
हम्म, आमीन।
आमीन।
मैं गाओ के बर्ताव के बारे में ज्यादा जानने के लिए हालत को जानने वाले कुछ दूसरों से मिली।
हम्म।
मैंने देखा कि कुछ लोगों को उसके बारे में सही समझ नहीं है। वे सोचते थे कि वह परमेश्वर के घर की रक्षा कर रही है। कुछ लोगों को उसके गलत तरीकों की जानकारी थी, मगर उन्होंने सोचा कि वह सत्य के सिद्धांतों को नहीं समझती। मैंने उन लोगों के साथ धार्मिकता और अहंकार और क्षणिक अपराध और किसी की प्रकृति के बीच के फर्क के बारे में संगति की।
हम्म।
इससे उन्हें समझ हासिल करने में मदद मिली। वे उसे उजागर करने को तैयार हो गए।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
जब मैंने भाई वांग से उसका जिक्र किया तो उनका जवाब सुनकर मुझे हैरत हुई। आप उसके बारे में क्यों जानना चाहती हैं? उसने बस छोटा सा सुझाव दिया था। आप उसे क्यों निशाना बना रही हैं? आप सभी अगुआ किसी नए विचार वाले को इस तरह दबाकर उन्हें मुश्किल में कैसे डाल सकते हैं? कोई कैसे सुझाव देगा? आपकी इस जांच पड़ताल से मुझे कभी भी अपनी राय रखने में डर लगेगा। आप लोग मसीह विरोधी जैसे ही लगते हैं। वे अलग राय की इजाजत नहीं देते।
वह उस बहन को जरा भी नहीं समझता था।
सही है। ये सब सुनकर मैं हैरान हो गई। मैंने नहीं सोचा था कि वो कहेगा कि हम उसके साथ गलत कर रहे हैं। मैंने धैर्य रखकर उसके साथ संगति शुरू की। वह सुनने को तैयार नहीं था। यह सोचकर गाओ पर यकीन कर रहा था कि समस्या हम में है। फिर मैंने यहीं छोड़ देना चाहा। मुझे लगा कि सत्य की मेरी समझ सतही है और मुझे अनुभव नहीं है। अगर मैं यह मामला संभालती रही तो शायद दूसरे मुझे नीची नजर से देखेंगे। फिर मुझे एहसास हुआ कि मैं फिर से अपने हितों का ही ध्यान रख रही हूं। मैंने परमेश्वर से प्रार्थना कर उससे आस्था और ताकत मांगी।
आमीन।
मुझे यह अंश याद आया, हमेशा अपने लिए ना कार्य करो, ना अपने हितों की सोचो और अपनी स्वयं की हैसियत, प्रतिष्ठा और साख पर विचार मत कर। इंसान के हितों की मत सोच, परमेश्वर के घर के हितों को सबसे पहली प्राथमिकता बना। परमेश्वर की इच्छा की परवाह कर। पहले सोच कि क्या तू अपना कर्तव्य करने में अशुद्ध रहा है? क्या तू अत्यंत वफादार, अत्यंत जिम्मेदार रहा है? क्या तूने अपना सर्वस्व दिया है? क्या तूने अपने कर्तव्य और परमेश्वर के घर के कार्य पर पूरे दिल से विचार किया है? तुझे इन चीजों पर सोचना चाहिए। इन चीजों पर बार-बार सोच और तू आसानी से अपना कर्तव्य निभा पाएगा। अगर तुम्हारी क्षमता कमजोर है, अनुभव उतला है या कार्य कुशल ना हो, तो सर्वोत्तम प्रयास करके भी तुम्हारे काम में कुछ गलतियां हो सकती हैं। शायद परिणाम अच्छे ना हो। जब तुम कार्य करते हुए अपने स्वार्थों या हितों का विचार नहीं करते, बल्कि परमेश्वर के घर के कार्य का विचार करते हो, उसके हितों की सोचते हो, अपने कर्तव्य अच्छे से निभाते हो, तब तुम परमेश्वर के समक्ष अच्छे कर्मों का संचय करोगे। सत्कर्म करने वालों में सत्य की वास्तविकता होती है, उन्होंने गवाही दी होती है। यदि तू हमेशा देह के अनुसार जीते हुए अपनी इच्छाएं पूरी करता है, ऐसे लोगों में सत्य की वास्तविकता नहीं होती। इससे परमेश्वर अपमानित होता है।
आमीन।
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 इन वचनों से मैं समझ पाई कि हम कर्तव्य में निजी लाभ का विचार नहीं कर सकते। कलीसिया के हितों को आगे रखना होगा। उसकी जांच को स्वीकार कर समर्पण करना होगा। इसी से हमारे काम को परमेश्वर की स्वीकृति मिलेगी, वरना हम बुराई और परमेश्वर का विरोध करते हैं।
सही है।
दूसरों को नाराज करने के डर से या उनके पूर्वाग्रह का ख्याल करके मैं सत्य का अभ्यास नहीं छोड़ सकती। मैंने ऐसा मामला पहले कभी नहीं संभाला था। मुझे अपने काम के प्रति सच्चा बने रहना होगा। दूसरों के साथ संगति करने की कोशिश करनी होगी।
बिल्कुल।
गाओ ने भाई वांग को गुमराह कर उलझा दिया था, इसलिए वह उसकी तरफ से बोल रहा था। उसने झूठ को सत्य कहकर उसे बता दिया। कहा कि वह अगुआ उसकी आलोचना इसलिए करते हैं क्योंकि वे सुझाव या अलग राय नहीं देने देते। सच लगने वाले ये झूठ सच में गुमराह करने वाले हो सकते हैं।
सही बात है।
सही बात है।
गाओ ने कहा कि अगुआ सिद्धांतों के बिना लोगों का चयन करते हैं, मगर वह सच से दूर थी। उसे लोगों के चयन के सिद्धांतों के बारे में बताया गया था, लेकिन उसने उन्हें स्वीकार करके आत्मचिंतन नहीं किया। ये कह के मामले को घुमा दिया कि अगुआ उसे और सभी अलग विचारों को दबा रहे हैं। क्या यह सच्चाई को उलटना और दूसरों को फंसाना नहीं है?
बिल्कुल।
बिल्कुल।
उसने कहा, अगर कलीसिया से बाहर निकाल दिया जाए तो अलग राय बताने की हिम्मत कौन करेगा? ये शब्द दिल से निकले हुए से और ईमानदार लगते हैं, लेकिन यह ईमानदारी उसके कपटी इरादों और शैतानी चालों को छिपा रही थी।
हम्म।
बिल्कुल।
वे दूसरों को अपनी तरफ लाना चाहती थी ताकि वे उसकी तरफदारी करें, अगुवाओं के खिलाफ हो जाएं। यह धोखा है, ईश गृह के कार्य को बाधित करना है।
हम्म।
भाई वांग को समझ नहीं है, वे गाओ की बातों से धोखा खा गए। उन्हें स्नेहपूर्ण संगति की जरूरत थी।
सही है।
संगति के जरिए उन्होंने उसके बारे में पूरी तरह से समझ हासिल की। उन्हें एहसास हुआ कि उन्होंने सत्य को नहीं खोजा था, उनमें समझ नहीं है, इसलिए वे गाओ को बचा रहे थे और उन्होंने बुराई का साथ दिया।
हम्म।
उन्होंने समझा कि सत्य की समझ के बिना वे कितने अधम हैं, कितनी जल्दी दुष्कर्म कर सकते हैं। उनकी सोच बदलते देख मुझे बहुत खुशी हुई।
हम्म।
हम्म।
कुछ सहकर्मियों के साथ मैंने दुष्कर्मियों को पहचानने के बारे में संगति की। हमने गांव के पूरे बर्ताव का विश्लेषण किया। सभी लोग उसकी असलियत समझ पाए और हम लोगों ने एक मत से उसे कलीसिया से निकालने के लिए मत दिया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद। बहुत बढ़िया।
हम्म।
मतदान के दौरान उन्होंने अपनी सीखी हुई कुछ बातें बताईं उन्होंने ऐसी बातें बताई जैसे कि गाओ परमेश्वर के घर की रक्षा का झंडा फहराते हुए झूठ बनाकर हर जगह अपने पूर्वाग्रह फैलाती थी। इससे कलीसिया का कार्य गड़बड़ हो गया। अगुआ उसे उजागर करें या उसका निपटान करें, उसने जरा सा भी प्रायश्चित नहीं किया। उसका सार दुष्ट है।
हम्म।
दूसरों ने कहा, गाओ बड़ी भद्र महिला लगती थी, लेकिन उसकी बातें गुमराह करने वाली, कपटी और बुरी थीं। इस संगति और विश्लेषण के बिना मुझमें अभी भी समझ न होती। मैंने सत्य समझने और विवेक हासिल करने का महत्व देखा है।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
कुछ लोगों ने कहा कि उसने उन्हें पहले भी गुमराह किया था। उन्हें लगा कि वह परमेश्वर के घर की रक्षा कर रही है। उन्हें पता नहीं था कि वह इतनी दुष्टता कर रही है। इसलिए उन्होंने उसका साथ दिया, ऐसी बातें बोली जो सत्य के विपरीत थी। उन्हें प्रायश्चित की ज़रूरत है। उन्होंने परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव समझा जो कोई अपमान सहन नहीं करता। जब दुष्कर्मी परमेश्वर के घर के कार्य को बाधित करते हैं तो उन्हें हटा दिया जाएगा।
बिल्कुल। परमेश्वर धार्मिक है। इससे मुझे ये वचन याद आते हैं। दुष्ट इंसान दुष्ट ही रहता है। वह दंड दिवस से बच नहीं सकता। अच्छे लोग अच्छे बने रहेंगे। उन्हें परमेश्वर की कार्य समाप्ति पर ही प्रकट किया जाएगा। किसी भी दुष्ट को धार्मिक नहीं समझा जाएगा। ना ही किसी धार्मिक को दुष्ट समझा जाएगा। ये बिल्कुल सच है।
बिल्कुल। इस अनुभव ने मुझे सिखाया कि एक अगुआ के रूप में जब कलीसिया का कोई दुष्ट परमेश्वर के घर के कार्य को बाधित करता है तो अगर मैं इसे सिद्धांतों और सत्य के आधार पर न संभालूं, बल्कि निजी हितों की रक्षा करूँ, तो यह शैतान को परमेश्वर के घर के कार्य में सेंध लगाने देना है। उसके गुलाम बन के परमेश्वर का विरोध करना है।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
मुझे दुष्कर्मियों को इसी वक्त कलीसिया से बाहर निकालना होगा। सत्य जानने में भाई बहनों की अगुवाई करनी होगी। यह है परमेश्वर के घर की रक्षा करना और वो काम करना है जो एक अगुआ को करने चाहिए।
बिल्कुल, परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
ये संगति हमें अभ्यास का मार्ग दिखाती है।